आज हम आपको मेलिंग टैब के क्रिएट ब्लॉक के अंतर्गत एनवलप्स और लेबल्स के सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। यदि आपको किसी लिफाफे पर एड्रेस प्रिंट करना हो या फिर कई ऐसे लेबल्स या स्टिकर्स प्रिंट करना हो जिन पर आपको एक समान एड्रेस चाहिए, जिन्हें आप एनवलप्स पर या कहीं और भी चिपका सकें, तो यह एनवलप्स और लेबल्स ऑप्शन की सहायता से किया जा सकता है। तो आइए देखते हैं कि आप Ms Word में किस तरह से एनवलप्स पर एड्रेस प्रिंट कर सकते हैं और लेबल्स बना सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Ms Word में अगर आप एनवलप और लेबल का यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जाना है मेलिंग टैब पे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा क्रिएट ब्लॉक का और यहाँ पर आपको एनवलप पर क्लिक कर देना है। एनवलप पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एनवलप एंड लेबल्स के नाम से एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, जिसमें सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा डिलीवरी एड्रेस। डिलीवरी एड्रेस में बेसिकली हम वो एड्रेस डालते हैं जहाँ पर हमारा ये एनवलप डिलीवर होगा। जैसे मान लीजिए कि आप किसी को कोई लेटर भेज रहे हैं, जिसमें आप जिस पर्सन को लेटर भेज रहे हैं वहाँ पर आपका डिलीवरी एड्रेस लिखा जाएगा और यहाँ पर आप देखेंगे रिटर्न एड्रेस में आपको यहाँ पर अपना एड्रेस देना होगा। यानी कि अगर ये लेटर हमारा उस जगह पर नहीं पहुँच पाया तो ये वापस से रिटर्न होकर के हमारे यहाँ पर डिलीवर हो जाएगा। तो यहाँ पर डिलीवरी एड्रेस में हम एक एड्रेस टाइप कर लेते हैं। डिलीवरी एड्रेस में मान लीजिए हमने एक एड्रेस यहाँ पर टाइप कर लिया और इसी तरीके से हम रिटर्न एड्रेस में भी एक एड्रेस टाइप कर लेते हैं। तो आप देखेंगे हमने रिटर्न एड्रेस में भी एक एड्रेस यहाँ पर टाइप कर लिया है। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपके सामने यहाँ पर ओमिट नाम का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। अगर आप इस पर चेक मार्क कर देंगे तो आपका जो रिटर्न एड्रेस होगा ये यहाँ पर हाइड हो जाएगा। यानी कहने का मतलब ये है कि आपका जो एनवलप होगा उसके ऊपर केवल डिलीवरी एड्रेस ही आपका प्रिंट होगा, आपका रिटर्न एड्रेस प्रिंट नहीं होगा, क्योंकि ओमिट का मतलब ही होता है किसी चीज़ को छोड़ देना। तो हम बेसिकली दोनों ही एड्रेस यहाँ पर प्रिंट करना चाहते हैं, तो यहाँ से हम इस चेक मार्क को यहाँ से हटा देंगे। अब आप देखेंगे आपका प्रीव्यू आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि आपका जो एनवलप होगा वो किस तरीके से यहाँ पर प्रिंट होगा। इसके बगल में आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक फीड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसमें आपको पता चलेगा कि आपका जो एनवलप है वो किस तरीके से प्रिंटर में प्रिंट किया जाएगा। इसके जस्ट नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन दिखाई दे रहा है प्रिंट का। प्रिंट वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके दोनों ही एड्रेस एक एनवलप पर प्रिंट कर दिए जाएंगे।
इसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऐड टू डॉक्यूमेंट। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा ये जो एनवलप है वो हमारे Ms Word में यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा और उसके बाद इसे अगर हम बाद में प्रिंट करना चाहें तो प्रिंट कर सकते हैं। इसके जस्ट बगल में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑप्शंस का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारी सेटिंग्स दिखाई देंगी, जिसमें आपको यहाँ पर फीड मेथड दिखाई दे रहा है, यानी आपका जो प्रिंटर होगा वो आपके एनवलप को किस तरीके से प्रिंट करेगा वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो बेसिकली हम यहाँ पर जो बाय डिफॉल्ट सेटिंग है यानी फेसअप वाली, हम उसी को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम एनवलप सेटिंग्स पर आ जाते हैं। एनवलप ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, जिसमें से आप अपने एनवलप के साइज़ को यहाँ पर सेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अभी जो हमारा बाय डिफॉल्ट साइज़ है वो साइज़ 10 है। इसके अलावा अगर आप कोई और साइज़ यहाँ पर लेना चाहते हैं तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका जो एनवलप होगा उसका प्रीव्यू आपको साथ के साथ यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर डिलीवरी एड्रेस में फॉन्ट का एक ऑप्शन है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपने फॉन्ट के सभी स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। यानी अगर आप एनवलप पे अपने फॉन्ट को बोल्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पर बोल्ड ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। साइज को इंक्रीज या डिक्रीज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उसे कर सकते हैं। हेडिंग्स को चेंज करना चाहें उसे चेंज कर सकते हैं। फॉन्ट के स्टाइल को चेंज करना चाहें तो उसे भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर कोई भी सेटिंग्स यहाँ पर नहीं छेड़ रहे हैं। एडवांस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको कैरेक्टर स्पेसिंग का ऑप्शन दिखाई देता है, जिसमें आप अपने एनवलप के अंदर स्केलिंग या तो फिर स्पेसिंग यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे यहाँ पर नहीं छेड़ेंगे, हम इसे यहाँ से कैंसिल कर देते हैं। उसी तरीके से आप रिटर्न एड्रेस में भी यहाँ पर क्लिक करके फॉन्ट के स्टाइल वगैरह को चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा फ्रॉम लेफ्ट और फ्रॉम टॉप, यानी यहाँ पर क्लिक करके आप एनवलप के लेफ्ट साइड से या फिर टॉप साइड से स्पेसिंग को यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे भी यहाँ पर ऑटो ही रहने देंगे और उसके बाद हम यहाँ पर जो हमारा बाय डिफॉल्ट साइज था साइज 10, हम यहाँ पर वही सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। और उसके बगल में आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा ई पोस्टेज प्रॉपर्टीज़ का। इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक नोटिफिकेशन है जिसमें लिखा हुआ है कि you need to install electronic postage software before you can use this feature. Would you like to visit the Microsoft Office website to find out more about electronic postage add-ins. यानी इसके कहने का जो मतलब है वो ये है कि अगर आप एनवलप और लेबल बनाने के लिए कोई अलग से एड इन इंस्टॉल करना चाहते हैं, यहाँ पर आप अपने Ms Word के अंदर माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट से जाकर के काफ़ी सारे एडिन्स आपको वहाँ पर मिलते हैं जिसे आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। एडिन्स के बारे में मैंने यहाँ पर वीडियो बनाई हुई है, मैं लिंक के आई बटन में आपको उसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर के चेक कर सकते हैं कि आप Ms Word में भी इंसर्ट टैब से काफ़ी सारे एडिन्स यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और उसको यूज़ कर सकते हैं। तो यानी एडिन्स का जो सीधा मतलब होता है वो होता है कि एक एक्स्ट्रा फीचर आप अपने Ms Word में ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप इलेक्ट्रॉनिक पोस्टेज यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करके माइक्रोसॉफ्ट वेबसाइट पर जाना होगा और वहाँ से कोई एडिन्स इंस्टॉल करना होगा। तो बेसिकली हम यहाँ पर सिंपल एनवलप यहाँ पर क्रिएट करना चाहते हैं, तो इसके लिए हम यहाँ पर ऐड टू डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे।
जैसे हम यहाँ पर ऐड टू डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक और नोटिफिकेशन रिप्रेजेंट हो जाएगी, जिसमें लिखा है कि do you want to save the new return address as the default return address. कहने का मतलब ये है कि आप अपने रिटर्न एड्रेस को डिफ़ॉल्ट सेट करना चाहते हैं कि जब भी आप कोई भी एनवलप क्रिएट करें वहां पर आपका ये जो रिटर्न एड्रेस है वो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सेव हो जाए, बार बार आपको रिटर्न एड्रेस लिखने की जरूरत ना हो। तो उसके लिए हम यहाँ पर इसे डिफ़ॉल्ट रहने देंगे और यहाँ पर हम इसे येस बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर येस बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारा यहाँ पर एनवलप क्रिएट हो चुका है। अब आप इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। ऊपर की तरफ आप देखेंगे ऊपर हमारा रिटर्न एड्रेस है कि अगर ये हमारा एनवलप जहां भेजा गया है वहां नहीं पहुंच पाया तो हमारे इस एड्रेस पे ये वापस से डिलीवर कर दिया जाएगा। और उसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे ये हमारा डिलीवरी एड्रेस है, यानी जिस जगह पर मुझे अपना एनवलप भेजना है वो एड्रेस आपको यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप Ms Word में एनवलप ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर लेबल्स की। इसके बाद हम यहाँ पर मेलिंग टैब के क्रिएट वाले ब्लॉक पर जाएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा लेबल्स का। लेबल ऑप्शन बेसिकली इसलिए यूज किया जाता है, जैसे मान लीजिए आप अपने एनवलप पर बार बार एड्रेस प्रिंट नहीं करना चाहते हैं और आप एक लेबल क्रिएट करना चाहते हैं, यानी आप एक स्टिकर बनाना चाहते हैं जिस स्टिकर का आप किसी सीडी पर, किसी डीवीडी पर या किसी भी बुक पर आप लेबल कर सकते हैं। या इसके अलावा जैसे मान लीजिए आप कोई एनवलप क्रिएट करते हैं और वहां पर आप चाहते हैं कि जो हमारा रिटर्न एड्रेस है मैं उसका एक लेबल क्रिएट करना चाहता हूं, तो बेसिकली मैं चाहता हूं कि अपने एनवलप पर उस स्टिकर को पेस्ट कर दूं ताकि बार बार मुझे एनवलप पर प्रिंट करना ना पड़े। तो इसमें आप काफ़ी सारे स्टिकर्स क्रिएट कर सकते हैं सेम एड्रेस के। तो ये आप किस तरीके से करेंगे मैं इसे आपको बता देता हूं। तो हम यहाँ पर लेबल पर क्लिक करेंगे। लेबल पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे वही डायलॉग बॉक्स हमारे सामने फिर से रिप्रेजेंट हो जाएगा। यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एनवलप दिखाई देगा और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको लेबल्स दिखाई देगा। अब यहाँ पर लेबल्स में देखेंगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है यूज रिटर्न एड्रेस, यानी अगर आप इस पर टिक कर देंगे यानी यहाँ पर आपका वो एड्रेस रिप्रेजेंट हो जाएगा जो हमने बाय डिफॉल्ट यहाँ पर सेव किया था। तो अगर आप इसी एड्रेस का लेबल क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसे ले सकते हैं, या तो फिर आप अलग से कोई दूसरा एड्रेस या फ़ोन नंबर आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जिस चीज़ का भी आप लेबल यहाँ पे क्रिएट करना चाहते हैं उसे आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर उसी एड्रेस का लेबल यहाँ पे क्रिएट करना चाहते हैं तो हम इस वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा full page of the same label, यानी आप जो लेबल क्रिएट करना चाहते हैं वो पूरे फुल पेज पर क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप सिंगल लेबल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रो और कॉलम को यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद नीचे की तरफ आपको प्रिंट का ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका लेबल प्रिंट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर न्यू डॉक्यूमेंट पे अगर आप क्लिक करेंगे तो सेम उसी तरीके से आपका जो डॉक्यूमेंट होगा वो यहाँ पर पेज पर सेव हो जाएगा और बाद में भी चाहे तो आप उस लेबल का प्रिंट कर सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पर ऑप्शंस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इसकी सेटिंग्स दिखाई दे जाएगी, जिसमें आप देखेंगे आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिस पर भी आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे उसकी हाइट और विड्थ आपको यहाँ पर दिखाई देगी कि आपका जो लेबल प्रिंट होगा उसकी हाइट कितनी होगी और उसकी विड्थ कितनी यहाँ पर होगी। तो मान लीजिए हम यहाँ पर पर पेज 30 को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देखते हैं कि इसका जो टाइप होगा एड्रेस लेबल है, जिसकी हाइट आपकी 2.54 सेंटीमीटर है और विड्थ इसकी 6.67 सेंटीमीटर होगी और इसका जो पेपर का साइज होगा वो 21.59 सेंटीमीटर इंटू 27.94 सेंटीमीटर यहाँ पर होगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके लेबल्स की पूरी आपको प्रीव्यू यहाँ पे दिखाई देगा, आपको यहाँ पर डिटेल्स दिखाई देगा कि आपका जो लेबल होगा वो किस तरीके से यहाँ पर प्रिंट किया जाएगा, उसकी हाइट कितनी होगी, उसका विड्थ कितना होगा, टॉप से उसका क्या मार्जिन होगा, वर्टिकल से उसका क्या मार्जिन होगा, डाउन से उसका क्या मार्जिन होगा, वो सभी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। यहाँ से अगर आप इसमें चेंजेस करना चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं, पेपर साइज को यहाँ पे बदलना चाहें तो वो भी यहाँ पे बदल सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर बाय डिफॉल्ट सेटिंग यही रहने देंगे। इसके बाद नीचे की तरफ अगर आप चाहें तो अपना खुद का एक लेबल क्रिएट कर सकते हैं। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप हाइट और विड्थ सेट करके अपने हिसाब से जो भी लेबल नया क्रिएट करना चाहे उसे यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। और इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन है। अगर आप यहाँ पर जो भी आपने नया लेबल क्रिएट किया है उसे अगर आप डिलीट करना चाहें तो इस ऑप्शन की मदद से आप उसे यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर जो बाय डिफॉल्ट सेटिंग है उसे वही रहने देंगे और यहाँ पर सिंपली ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। और इसके बाद आप नीचे की तरफ ऑप्शन आपको दिखाई देगा ई पोस्टेज प्रॉपर्टीज का, यानी ये वही ऑप्शन है जो मैंने अभी आपको बताया था एडिंग्स के बारे में। तो इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे न्यू डॉक्यूमेंट का ऑप्शन है, हम इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे हम इस वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारे पेज के ऊपर यहाँ पर लेबल्स प्रिंट हो चुके हैं, यानी 30 लेबल यहाँ पर प्रिंट हो चुके हैं। अब आप देखेंगे हमारा लेबल यहाँ पर प्रिंट हो चुका है, लेकिन इसमें एक दिक्कत है कि हमारी जो लास्ट वाली लाइन है वो यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रही है। तो उसके लिए हमें एड्रेस को एक बार एडजस्ट करना पड़ेगा। तो इसमें आप देखेंगे इसकी जो विड्थ का साइज है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा है और हाइट का साइज जो है वो यहाँ पे कम है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पूरे मैटर को एक बार फिर से डिलीट कर लेते हैं। डिलीट करने के बाद हम वापस से मेलिंग टैब में जाते हैं और यहाँ पर लेबल्स को सेलेक्ट करते हैं और वापस से यूज रिटर्न एड्रेस को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम अपने एड्रेस को यहाँ पर एडजस्ट कर लेते हैं। यहाँ पर जैसे आप डिलीट की दबाएंगे तो ये ऊपर की तरफ आपका एड्रेस एडजस्ट हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पर भी हम डिलीट करके इसको यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे। यानी इस तरीके से आपको अपने एड्रेस को यहाँ पर एडजस्ट करना है, क्योंकि हमारे जो लेबल्स में हाइट है वो वहाँ पर कम है और विड्थ की जो साइज़ है वो यहाँ पर ज़्यादा है। तो वापस हम इसे सेलेक्ट करके यहाँ पर जैसे ही न्यू डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर येस करेंगे तो आप देखेंगे हमारा पूरा का पूरा एड्रेस यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगा। अगर आप एनवेलप्स के अंदर अलग अलग एड्रेस प्रिंट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर मैनुअली एड्रेस टाइप करना होगा। तो इस तरीके से आप Ms Word में एनवलप और लेबल्स का यूज़ कर सकते हैं। आज हम आपको मेलिंग टैब के मेल मर्ज ऑप्शन के सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। इस अध्याय में आप सीखेंगे मेल मर्ज ऑप्शन की सहायता से एक साथ कई लेटर्स तथा एनवलप्स प्रिंट करना। Mail Merge की सहायता से हम व्यक्तिगत पत्र, पत्रों के लिए लिफाफों पर एड्रेस और मेलिंग लिस्ट में लिखे प्रत्येक व्यक्ति के मेलिंग लेबल्स तैयार कर सकते हैं। कई बार हमें एक जैसे पत्र अनेक नामों और पतों के साथ भेजना होता है। हमारी इस समस्या का समाधान Mail Merge सुविधा में है। आइए जानते हैं कैसे। आप देखेंगे हमने Mail Merge को समझाने के लिए एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर एक ऑफर लेटर का फॉर्मेट लिया हुआ है और उसके बाद हमने एक्सेल शीट में यहाँ पर कुछ डेटाबेस लिया हुआ है जिनके लेटर्स हमें यहाँ पर तैयार करने हैं। अब यहाँ पर हमने एग्जाम्पल के लिए केवल 10 लोगों का डेटाबेस लिया है। आपके पास 100 भी हो सकते हैं और 1000 भी हो सकते हैं। तो आप जितने भी लेटर्स यहाँ पर क्रिएट करना चाहते हैं उन सभी डेटाबेस का आपको एक लिस्ट तैयार करना होगा और उसके बाद आप आसानी से इसका यूज़ कर पाएंगे। तो चले जाते हैं हम लोग वापस से Ms Word के अंदर और यहाँ पर आपको जाना होगा मेलिंग टैब पर और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा सेलेक्ट रेसिपिएंट। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने तीन ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। सबसे पहला ऑप्शन आपका होगा टाइप न्यू लिस्ट का। अगर आपके पास कोई डेटाबेस नहीं है तो आपको एक बार यहाँ पर सभी इंफॉर्मेशन टाइप करनी होगी। इसके अलावा नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा कस्टमाइज कॉलम का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सभी फील्ड्स नेम दिखाई देंगी, जिन फील्ड्स को आप यहाँ पर मॉडिफाई भी कर सकते हैं या फिर डिलीट करना चाहें तो आप इसे यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसे रिनेम करना चाहें तो आप यहाँ से रिनेम भी कर सकते हैं। किसी भी चीज़ को मूव अप या मूव डाउन करना चाहें तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई एक्स्ट्रा फील्ड ऐड करना चाहें तो यहाँ पर आप क्लिक करके कोई नई फील्ड भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं एम्प्लॉय आईडी, और एम्प्लॉय आईडी लिखने के बाद अब जैसे हम ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारी एम्प्लॉय आईडी का फील्ड यहाँ पर ऐड हो गया। इसी तरीके से अगर आप इसे मूव अप करेंगे तो ये सबसे ऊपर आपका यहाँ से चला जाएगा। तो जितने भी आप ऊपर इसे रखना चाहें उतने ऊपर आप इसे यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे यहाँ पर कैंसिल करेंगे क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी डेटाबेस हमने एक एक्सेल शीट में लिया हुआ है। नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा न्यू एंट्री का। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने तो यहाँ पर आपका जो कर्सर है वो नीचे की तरफ यहाँ पर जंप कर जाएगा। इसी तरीके से जितनी भी एंट्रीज आप यहाँ पर करना चाहें आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने जो भी एंट्री की है अगर आप उसे डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप उसे डिलीट भी कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप फाइंड करना चाहते हैं तो जो भी फील्ड में आपने नाम टाइप किया होगा उसे यहाँ पर टाइप करके फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पर फिलहाल हम इसे कैंसिल कर देते हैं। तो हमारे पास ऑलरेडी डेटाबेस है तो उसे हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो उसके लिए हमें वापस से यहाँ पर सेलेक्ट रेसिपिएंट पर क्लिक करना होगा और आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई दे रहा है चूज फ्रॉम आउटलुक कॉन्टैक्ट्स, यानी अगर आपके आउटलुक कॉन्टैक्ट्स में एम्प्लॉयज़ की डिटेल्स है या जिसका भी आप लेटर यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं उनकी डिटेल्स अगर आपकी है तो आप यहाँ से भी उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमारी जहाँ भी फाइल रखी है हम उसे यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो हमने जो अपनी फाइल है वो यहाँ पे डेस्कटॉप पे रखी है Mail Merge फोल्डर के नाम से। इसको हम यहाँ पर ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे डाटा के नाम से हमने एक एक्सेल शीट बनाई हुई है, उसको यहाँ पर सेलेक्ट करके यहाँ पर हम इसे ओपन कर लेंगे।
जैसे हम यहाँ पर ओपन बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने शीट वन दिखाई दे रहा है आपको, क्योंकि हमारी जो एक्सेल शीट है उसमें हमने केवल एक ही शीट यहाँ पर लिया हुआ है। अगर हमने और भी शीट्स यहाँ पे ली होती तो वो भी आपको वहाँ पे दिखाई देती। तो फिलहाल हम वापस से इसी ऑप्शन पर आ करके यहाँ पर शीट को सिलेक्ट करके जैसे ओके बटन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ओके करते ही आप देखेंगे हमारे जितने भी ऑप्शंस थे वो सभी हाईलाइट यहाँ पर हो जाएंगे। इससे पहले ये सभी ऑप्शन अनहाइड थे। और उसके बाद आप देखेंगे हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है एडिट रिसिप्शन का। इस पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमने जितनी भी डिटेल्स यहाँ पर टाइप की थी वो सारी डिटेल आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। तो अगर आप इसमें चाहते हैं कि किसी का डाटा यहाँ पर शो ना हो तो उसका यहाँ से आप चेक मार्क हटा देंगे तो वो डेटा यहाँ पर शो नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप इसमें कोई एडिटिंग करना चाहते हैं तो एडिट पर क्लिक करके आप इसके अंदर एडिटिंग भी कर सकते हैं। फिलहाल हमें कोई एडिटिंग नहीं करनी, हम सिंपल यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई देगा एड्रेस ब्लॉक का। एड्रेस ब्लॉक बेसिकली हमें ऑटोमेटिकली एड्रेस का एक कंटेंट जनरेट करके दे देता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। वैसे तो हमने इसका पूरा कंटेंट यहाँ पर तैयार किया हुआ है, लेकिन मैं फिर भी आपको इसका यूज़ दिखा देता हूँ। नीचे की तरफ हम जाएंगे और यहाँ पर क्लिक करके हम यहाँ पर एड्रेस ब्लॉक पे क्लिक करेंगे। एड्रेस ब्लॉक पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक फॉर्मेट दे रहा है कि आप इस तरीके से अपने लेटर का फॉर्मेट यानी ऊपर का जो फॉर्मेट है वो यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे आपको काफ़ी सारे रिसिपिएंट के फॉर्मेट दे रहा है। आप यहाँ से कोई भी फॉर्मेट सेलेक्ट करके जैसे ही यहाँ ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका यहाँ एड्रेस ब्लॉक आपके सामने रिप्रेजेंट हो जाएगा। और उसके बाद अगर हम नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे वो है हमारा ग्रीटिंग लाइन। ग्रीटिंग लाइन पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर भी एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप अपना ग्रीटिंग लाइन फॉर्मेट सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप डियर रखना चाहते हैं तो डियर रख सकते हैं, अगर आप यहाँ पर टू रखना चाहें तो यहाँ पर टू रख सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे हम यहाँ पर टू रख करके यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ग्रीटिंग लाइन भी हमारा यहाँ पर शो हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे हाईलाइट्स मर्ज फील्ड्स का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो हमने जितने भी फील्ड्स यहाँ पर इंसर्ट किए हैं वो सभी यहाँ पर हाईलाइट हो जाएंगे। मैं इसका एक बार आपको प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। जैसे हम यहाँ पर प्रीव्यू बटन पर यहाँ पर आकर के क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा डेटा रिप्रेजेंट हो जाए। और अगर आप चाहें तो यहाँ से हाईलाइट मर्ज फील्ड को यहाँ से हटा सकते हैं। तो बेसिकली ये जो फॉर्मेट है हमने ऑलरेडी अपने हिसाब से यहाँ पर बनाया हुआ है, तो हम इन सभी ऑप्शंस का यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे। फिलहाल हम इसे यहाँ से सिलेक्ट करके डिलीट कर देंगे। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। तो नेक्स्ट ऑप्शन आप देखेंगे यहाँ पर इन्सर्ट मर्ज फील्ड का आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसमें आप देखेंगे जितनी भी हमने वहाँ पर फील्ड्स बनाई थी एम एस एक्सेल में, वो सभी फील्ड्स के यहाँ पर हेडर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। जैसे मैं आपको दिखा दूं कि एक्सेल शीट में हमने जितने भी हेडर्स यहाँ पर बनाए थे, offer letters, names, address, city, state, pin code और कंपनी, वो सभी के सभी आप यहाँ पर जैसे ही इन्सर्ट मर्ज फील्ड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वो सभी ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई देंगे। अब इसकी मदद से हम अपने इस लेटर को किस तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं हम वो जान लेते हैं।
तो मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ पर सबसे टॉप पर यहाँ पर ऑफर लेटर डेट यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाए। तो उसके लिए हम यहाँ पर मेलिंग टैब पर जाएंगे और यहाँ पर इन्सर्ट मर्ज फील्ड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो हमने फील्ड बनाई थी ऑफर लेटर डेट की, इस पे यहाँ पर आकर के हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पर आके क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारी वो फील्ड यहाँ पे इंसर्ट हो चुकी है। इसी तरीके से यहाँ पर नेम को हम सेलेक्ट करेंगे। नेम को सिलेक्ट करने के बाद वापस से जाएंगे हम इन्सर्ट मर्ज फील्ड पर और यहाँ पर नेम पे क्लिक कर देंगे। इसी तरीके से नीचे की तरफ आते हैं, हमने एड्रेस को यहाँ पर सेलेक्ट किया और एड्रेस को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर वापस से इन्सर्ट मर्ज फील्ड में आकर के एड्रेस पे क्लिक कर देते हैं। फटाफट इसी तरीके से हमारी जितनी भी फील्ड्स हैं उन सभी फील्ड्स को यहाँ पर हम इंसर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम सिटी को भी इंसर्ट कर लेते हैं। सेम इसी तरीके से हम यहाँ पर स्टेट को भी इंसर्ट कर लेते हैं। वापस से इन्सर्ट मर्ज फील्ड पर जाते हैं और यहाँ से स्टेट पे क्लिक करते हैं। इसी तरीके से हम यहाँ पर पिन कोड को भी इंसर्ट कर लेते हैं। तो पिन कोड के लिए वापस से इन्सर्ट मर्ज फील्ड पर जाना है और यहाँ से पिन कोड को सिलेक्ट कर लेना है। और इसी तरीके से यहाँ पर आप देखेंगे हमारी जो ग्रीटिंग लाइन है उसके आगे हम यहाँ पर चाहते हैं कि हमारा नाम रिप्रेजेंट हो, तो यहाँ से नेम को सिलेक्ट करके हम वापस से इन्सर्ट मर्ज फील्ड पे जा करके यहाँ पर नेम पे क्लिक कर देंगे। अब बेसिकली मर्ज फील्ड का यही फायदा है कि हम किसी एक चीज़ को कई बार इंसर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने नेम को इंसर्ट कर लिया। इसी तरीके से हम चाहते हैं कि हमारे इस लेटर के अंदर हमारी कंपनी का नाम रिप्रेजेंट हो, तो उसके लिए हम यहाँ पर कंपनी को सिलेक्ट करते हैं और वापस से इन्सर्ट मर्ज फील्ड पर जा करके यहाँ पर कंपनी पे क्लिक कर देते हैं। तो आप देखेंगे हमने अपने लेटर्स के अंदर सभी फील्ड्स को यहाँ पर इंसर्ट कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई देगा प्रीव्यू का। प्रीव्यू वाले बटन पे जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो लेटर है वो यहाँ पर कंप्लीटली तैयार हो चुका है। नीचे की तरफ अगर आप कोई फील्ड एक्स्ट्रा इंसर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप यहाँ पर इन्सर्ट मर्ज फील्ड की मदद से यहाँ पर कुछ भी इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर स्टेट पे क्लिक किया तो स्टेट में यहाँ पर दिल्ली आ गया। और इसी तरीके से अगर मैं पिन कोड को यहाँ पर रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ तो पिन कोड को जैसे क्लिक करूंगा तो पिन कोड भी हमें यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। तो जितने भी फील्ड आप जितनी बार इंसर्ट करना चाहें अपने इस डॉक्यूमेंट में तो आप वो कर सकते हैं। अभी आप देखेंगे हमें जो डॉक्यूमेंट दिखाई दे रहा है वो केवल अमन कुमार का दिखाई दे रहा है। अगर हम यहाँ पर प्रीव्यू रिजल्ट के ऊपर जा करके यहाँ से नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारा जो सेकंड इन्फॉर्मेशन थी वो दीपक सिंह की थी। दीपक सिंह का नाम आ गया, उसका एड्रेस आ गया और उसका स्टेट पिन कोड यहाँ पर सब कुछ शो कर रहा है। तो नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी उसका स्टेट और पिन कोड आपको दिखाई दे जाएगा। इसी तरीके से सभी लेटर्स को आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी स्टेट या नाम को ढूंढना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा फाइंड रेसिपिएंट का, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप जिस भी एंट्री को ढूंढना चाहते हैं वो यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं सुबोध कांत। मैं इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ढूंढना चाहता हूँ तो इसे मैं टाइप करके जैसे यहाँ पर फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर सुबोध कांत की इन्फॉर्मेशन रिप्रेजेंट हो जाएगी। तो इस तरीके से आप किसी डेटा को यहाँ पर फाइंड भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर लास्ट में आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फिनिश एंड मर्ज का, इस पर आपको क्लिक करना है।
इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा मर्ज टू न्यू डॉक्यूमेंट का। सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा ऑल का, यानी यहाँ पर अगर आप ऑल पे क्लिक करेंगे तो हमने जितने भी रिकॉर्ड्स यहाँ पे बनाए हैं उन सभी का लेटर यहाँ पर एक सेपरेट पेज पर बनकर तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर करंट को सिलेक्ट करके यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो केवल जो करंटली हमारे सामने डेटा दिखाई दे रहा है, यानी सुबोध कांत का जो डेटा हमें दिखाई दे रहा है वो यहाँ पर खाली रिप्रेजेंट होगा, इसके अलावा कोई और डेटा रिप्रेजेंट नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप फ्रॉम को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से जिस नंबर से जिस नंबर तक का रिकॉर्ड यहाँ पर रिप्रेजेंट करना चाहें वो कर सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ कि दो नंबर से लास्ट पाँच नंबर तक का ही हमारा जो लेटर है वो यहाँ पर रिप्रेजेंट हो, इसके अलावा कोई और डेटा रिप्रेजेंट ना हो, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करके जैसे ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो दो से पाँच तक का ही डेटा आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो बेसिकली हम ये चाहते हैं कि हमने जितने लोगों का यहाँ पर लेटर क्रिएट किया है उन सभी का, तो उनका मैं अलग अलग एक सेपरेट पेज पर लेटर क्रिएट करना चाहता हूँ। तो उसके लिए हम यहाँ पर ऑल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे पेज नंबर वन पर आपको दिखाई देगा अमन का रिकॉर्ड। इसके अलावा जैसे ही नेक्स्ट पेज पर मैं यहाँ पर जंप करूंगा तो आप देखेंगे सेकंड पर हमारा दीपक सिंह आ गया और थर्ड पे जैसे मैं क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पर आदित्य। इसी तरीके से नीचे की तरफ अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर हमने जितने भी रिकॉर्ड्स यहाँ पर यूज़ किए थे उन सब का अलग अलग सेपरेट एक लेटर यहाँ पर बनकर तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप बल्क में जितने भी लेटर्स चाहें उतने लेटर्स क्रिएट कर सकते हैं सिर्फ एक क्लिक से। बस आपको डेटा सेलेक्ट करना है और फील्ड को ऐड करना है और उसके बाद सीधे ओके बटन पर क्लिक कर देना है, आपका लेटर बनकर यहाँ पर तैयार हो जाएगा। इसके बाद हम ये चाहते हैं कि हमने जितने भी यहाँ पर लेटर्स क्रिएट किए हैं, जितने लोगों के हमने लेटर्स यहाँ पर क्रिएट किए हैं, उन सभी के लिए मैं सेपरेट एक एनवलप क्रिएट करना चाहता हूँ, तो वो हम कैसे कर सकते हैं। तो हम फिलहाल यहाँ पर एक न्यू पेज इंसर्ट कर लेते हैं। न्यू पेज इंसर्ट करने के बाद हम चले जाते हैं मेलिंग टैब पर। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप सेपरेट एनवलप कैसे क्रिएट कर सकते हैं, मगर यहाँ पर इस वीडियो में मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ स्टार्ट मेल मर्ज के एनवलप वाले फीचर का। तो यहाँ पर इस फीचर की मदद से हमने जितने भी लेटर्स यहाँ पर क्रिएट किए थे तो उन सभी के लिए यहाँ पर अलग अलग एक सेपरेट एनवलप यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। तो उसके लिए हमें एक्सेल की फाइल यहाँ पर एक बार और इंसर्ट करनी होगी। हमें जाना है यहाँ से सेलेक्ट रेसिपिएंट पर और यहाँ पर यूज एग्जिटिंग लिस्ट पर वापस से क्लिक करना है और यहाँ पर जो हमने अपनी फाइल एक्सेल की रखी थी जिसमें हमारा वो डेटा था उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ से हम डेस्कटॉप को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से हम अपने डेटा को सिलेक्ट करके यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आप देखेंगे हमारी यहाँ पर एक्सेल शीट आपको दिखाई दे जाएगी। यहाँ पर आप ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। ओके बटन पर क्लिक करने के बाद अब आपको जाना है यहाँ से स्टार्ट मेल मर्ज पर और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है एनवलप। तो यहाँ पर आप देखेंगे एनवलप ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। साइज को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी साइज यहाँ पर सिलेक्ट करना चाहें उसे आप यहाँ से स्क्रॉल करके सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर कोई भी साइज यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने साइज टेन को सिलेक्ट किया और उसके बाद इन सभी ऑप्शंस के बारे में, यानी डिलीवरी एड्रेस और रिटर्न एड्रेस के जो फॉन्ट स्टाइल है, इन सभी ऑप्शंस के बारे में मैंने पिछली वीडियो में पूरा डिस्क्राइब किया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं आई बटन पर इसका लिंक दे दूंगा, वहां से इसे देख सकते हैं। इस वीडियो में हम केवल मेल मर्ज के बारे में ही जानेंगे। तो यहाँ पर हम सिंपली इसको सिलेक्ट करके यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देंगे।
जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारा यहाँ पर रिटर्न एड्रेस जो है वो यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, क्योंकि हमने रिटर्न एड्रेस यहाँ पर बाय डिफॉल्ट पहले से ही सेव किया हुआ है। रिटर्न एड्रेस किस तरीके से सेव किया जाता है तो इसके बारे में भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप आई बटन पर क्लिक करके वहां से इसे देख सकते हैं। अब आप देखेंगे यहाँ पर एनवलप हमारे सामने रिप्रेजेंट हो गया। अभी फिलहाल हमारे पास एक एनवलप है, सेपरेट एनवलप है, और यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा डिलीवरी एड्रेस का एक बॉक्स आपको दिखाई दे जाएगा। और यहाँ पर हम डिलीवरी एड्रेस के लिए यहाँ पर जाएंगे इन्सर्ट मर्ज फील्ड पर, और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से हम एड्रेस को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे हम यहाँ पर एड्रेस को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर एड्रेस का फील्ड यहाँ पर दिखाई दे जाएगा और उसके बाद यहाँ पर आप प्रीव्यू बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि आपका एड्रेस आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। यहाँ से आप उसी तरीके से नेक्स्ट करके अपने एड्रेस को चेक कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। और उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि आपका ये जो एनवलप है वो सेपरेट पेज पर रिप्रेजेंट हो जाए तो उसके लिए जैसे मैंने अभी आपको लेटर्स के लिए बताया था, आपको यहाँ पर जाना होगा फिनिश एंड मर्ज पर और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट। नीचे की तरफ आप ऑप्शन देखेंगे प्रिंट डॉक्यूमेंट का भी एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। अगर आप इस पर क्लिक करके डायरेक्टली इसको प्रिंट करना चाहें तो इस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप इसे प्रिंट कर सकते हैं या फिर आप इसे सेंड कर सकते हैं ईमेल मैसेज के थ्रू। तो फिलहाल हम इसे अलग अलग पेज पर इंडिविजुअल देखना चाहते हैं और उसके बाद हम इसका प्रिंट निकालेंगे, तो उसके लिए हम इस वाले बटन पर क्लिक करेंगे। इस बटन पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर ऑल को सिलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे नीचे की तरफ हम यहाँ पर जैसे ही जाएंगे तो हमारे सभी एनवलप्स यहाँ पर बनकर तैयार हो चुके हैं। तो हमने जितनी भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर ऐड की थी उन सब के यहाँ पर एनवलप्स तैयार हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप Ms Word में मेलिंग टैब के मेल मर्ज ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।